अगर आपने कोई भी व्हीकल रखा है, चाहे वो टू व्हीलर है, प्राइवेट कार है या फिर कोई कमर्शियल व्हीकल, तो फ्रेंड्स आज का जो वीडियो है वो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स आज के वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे पॉइंट्स डिस्कस करूंगा जिसकी वजह से नॉर्मली हमारा insurance क्लेम रिजेक्ट हो जाता है। मैं हूं आपके साथ नितिन पाल, आप देख रहे हैं insurance guru. तो फ्रेंड्स जो आज का वीडियो है इसमें मैं आपके साथ कुल नौ पॉइंट्स डिस्कस करूंगा। वन बाय वन मैं आपको बताऊंगा कि किस कारण आपका insurance क्लेम रिजेक्ट होता है और उसे कैसे सॉल्व किया जाए, या फिर आपको कौन-कौन सी सावधानी रखनी चाहिए कि आपका insurance क्लेम रिजेक्ट ना हो। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और ले चलता हूं मैं सीधे आपको अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे, और जहां पे हम वन बाय वन ये पॉइंट्स डिस्कस करेंगे। और फ्रेंड्स इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या पोल्यूशन सर्टिफिकेट हमारे इंश्योरैंस क्लेम पे कोई इफेक्ट डालता है, या फिर अगर हमारे पास पोल्यूशन सर्टिफिकेट नहीं है तो क्या हमारा इंश्योरैंस क्लेम रिजेक्ट होगा या नहीं होगा। ये भी आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे।
हमारे व्हीकल की इंश्योरैंस का क्लेम रिजेक्ट ना हो, इसके लिए किन किन बातों का ध्यान रखना है, आइए देखते हैं इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, जो पहला रीजन होता है वो होता है ड्राइविंग लाइसेंस। ड्राइविंग लाइसेंस में या तो व्हीकल ड्राइव करने वाले के पास लाइसेंस ना हो तो हमारे इंश्योरैंस का क्लेम रिजेक्ट हो जाता है। सेकंड, अगर व्हीकल ड्राइव करने वाले के पास लाइसेंस है लेकिन वो एक्सपायर्ड हो चुका है तो भी इंश्योरैंस का क्लेम रिजेक्ट हो जाता है। इसके अलावा व्हीकल ड्राइव करने वाले के पास अगर ड्राइविंग लाइसेंस तो है लेकिन वो प्रॉपर नहीं है, मतलब अगर फोर व्हीलर का एक्सीडेंट हुआ है और फोर व्हीलर उस समय वो व्यक्ति चला रहा था लेकिन उसके पास फोर व्हीलर ड्राइव करने का लाइसेंस नहीं था, उसके पास सिर्फ टू व्हीलर ड्राइव करने का लाइसेंस था, तो उस केस में भी हमारा इंश्योरैंस का क्लेम रिजेक्ट हो जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर प्रॉपर क्लास का ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास नहीं है तो आपके इंश्योरैंस का क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा। तो इंश्योरैंस क्लेम रिजेक्ट होने का फर्स्ट रीजन होता है ड्राइविंग लाइसेंस। अगर हमारे पास प्रॉपर ड्राइविंग लाइसेंस है और ड्राइविंग लाइसेंस एक्सपायर नहीं हुआ है तो हमारे व्हीकल का इंश्योरैंस क्लेम कभी भी रिजेक्ट नहीं होगा। इसलिए आप ड्राइविंग लाइसेंस का सबसे पहले ध्यान दीजिए। इंश्योरैंस क्लेम रिजेक्ट होने का दूसरा कॉमन रीजन है क्लेम इंटीमेशन। अगर टाइमली आप इंश्योरैंस कंपनी को क्लेम के लिए इंटीमेट नहीं करोगे तो भी आपका इंश्योरैंस क्लेम रिजेक्ट हो सकता है। क्योंकि फ्रेंड्स कई बार देखा गया है कि कस्टमर अपने व्हीकल को डायरेक्टली वर्कशॉप में रिपेयर करने के लिए ले जाते हैं और वहां पे उसकी रिपेयर करवा लेते हैं। तो उस केस में अगर बाद में आप इंश्योरैंस कंपनी को इंटीमेट करेंगे या फिर क्लेम के लिए बोलेंगे तो आपका इंश्योरैंस का क्लेम आपको नहीं मिलेगा।
insurance claim रिजेक्ट होने का तीसरा कॉमन रीजन है स्पॉट सर्वे या फिर पुलिस रिपोर्ट। कॉमनली ये देखा जाता है कि स्पॉट सर्वे और पुलिस रिपोर्ट कमर्शियल व्हीकल्स में एप्लीकेबल होती है, लेकिन अगर आपका व्हीकल प्राइवेट है और आपके व्हीकल का डैमेज ज्यादा है तो भी आपको स्पॉट सर्वे और पुलिस रिपोर्ट करवाना जरूरी है। अगर आप स्पॉट सर्वे या फिर पुलिस रिपोर्ट नहीं करवाते हैं तो इस रीजन से भी आपका claim रिजेक्ट हो सकता है। इसलिए जब भी आपके व्हीकल का कभी एक्सीडेंट होता है तो आप स्पॉट सर्वे और पुलिस रिपोर्ट करवाइए, तब आपका claim रिजेक्ट नहीं होगा। insurance क्लेम रिजेक्ट होने का फोर्थ रीजन है फिटनेस सर्टिफिकेट ऑफ व्हीकल। अगर आपका व्हीकल कॉमर्शियल है तो आपको अपने व्हीकल का fitness certificate up to date रखना होगा। टाइम टू टाइम अपने व्हीकल की फिटनेस आपको अपडेट करवानी पड़ेगी। और प्राइवेट व्हीकल्स में फिटनेस आपकी 15 साल के लिए वैलिड होती है। जब आप व्हीकल लेते हैं तो डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन से 15 साल तक आपके व्हीकल की फिटनेस होती है और 15 साल पूरे होने के बाद फाइव फाइव ईयर्स के लिए उसको एक्सटेंड भी किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके व्हीकल की फिटनेस अपडेटेड है तो आपका इंश्योरेंस क्लेम रिजेक्ट नहीं हो सकता है। इंश्योरेंस क्लेम रिजेक्ट होने का फिफ्थ रीजन है इंश्योरेबल इंटरेस्ट। तो फ्रेंड्स, ये इंश्योरेबल इंटरेस्ट एक टेक्निकल टर्म है, लेकिन अगर हम नॉर्मल लैंग्वेज में इसको बोलें तो अगर आपने व्हीकल कोई सेकंड हैंड परचेज किया है और उसकी आरसी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट अपने नाम पे ट्रांसफर करवा लिया है और इंश्योरेंस डॉक्यूमेंट्स में आपने प्रीवियस ओनर के ही डिटेल्स चले हुए हैं, आपने इंश्योरेंस पॉलिसी में एंडोर्समेंट नहीं लगवाई है और इंश्योरेंस पॉलिसी प्रीवियस ओनर के नाम पे ही है, तो आपका इंश्योरेबल इंटरेस्ट इस पॉलिसी में इंश्योरेंस कंपनी काउंट नहीं करेगी और इस बेसिस पे आपका इंश्योरेंस क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहां पे ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आपके व्हीकल की रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आज चेंज हुई है आपके नाम पे, तो आज से 14 दिन के बीच में आप अपना रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग नाम इंश्योरेंस पॉलिसी में चेंज करवा सकते हो। ये 14 दिन का टाइम आपको मिल जाएगा। इन 14 दिन में आपका जो भी अगर claim रेज होता है तो वो इंश्योरेंस कंपनी उसको एंटरटेन करेगी और उसकी आपको पेमेंट हो सकती है। तो फ्रेंड्स, आफ्टर 14 डेज अगर आपने इंश्योरेंस पॉलिसी में अपना नाम चेंज नहीं करवाया है तो उस पॉलिसी में अगर आपका कोई claim आता है तो आपका इंश्योरेंस कंपनी क्लेम रिजेक्ट कर देगी। इंश्योरेंस क्लेम रिजेक्ट होने का सिक्स्थ रीजन है टैक्सेस परमिट्स नॉट रिन्यूड। तो फ्रेंड्स, ये कॉमनली कमर्शियल व्हीकल्स के लिए एप्लीकेबल होता है। अगर कमर्शियल व्हीकल के टैक्सेस और परमिट्स अपडेटेड नहीं है, उनको रिन्यू नहीं करवाया गया है या फिर बनवाए ही नहीं गए हैं, तो इस बेस पे इंश्योरेंस कंपनी कमर्शियल व्हीकल्स का क्लेम रिजेक्ट कर सकती है। इंश्योरेंस क्लेम रिजेक्ट होने का सेवंथ रीजन है अनऑथोराइज्ड यूज ऑफ व्हीकल।
अब अनऑथराइज्ड यूज ऑफ व्हीकल क्या होता है? मान लीजिए आप प्राइवेट व्हीकल को कमर्शियली यूज कर रहे हैं या फिर प्राइवेट व्हीकल को आप ड्राइविंग ट्यूशंस देने के लिए यूज कर रहे हैं या फिर प्राइवेट व्हीकल को आप रेसिंग या फिर किसी और एक्टिविटी में यूज कर रहे हैं। मतलब जो व्हीकल जिस पर्पस के लिए आपका है, आप उससे अलावा कोई अनऑथराइज काम उस व्हीकल से कर रहे हैं तो इस बेसिस पे भी insurance कंपनी आपका claim रिजेक्ट कर सकती है। insurance क्लेम रिजेक्ट होने का एट्थ रीजन है no claim bonus. तो फ्रेंड्स, मान लीजिए कोई अपनी insurance पॉलिसी को इस साल एक insurance से दूसरे insurance कंपनी के पास करवाने जा रहा है, तो अगर वो नई insurance कंपनी में प्रीवियस एनसीबी के बारे में कोई गलत इंफॉर्मेशन देता है, मान लीजिए उन्होंने प्रीवियस पॉलिसी में claim किया था और न्यू insurance कंपनी को वो बताते हैं कि उन्होंने पिछली insurance में कोई भी claim नहीं किया था, तो इस बेसिस पे insurance कंपनी इस claim को रिजेक्ट कर सकती है, क्योंकि अगर पिछली insurance में claim किया था तो अगली insurance में no claim bonus लेना एक फेक इंफॉर्मेशन देना होता है। और जब आप एनसीबी के लिए एंटाइटल्ड नहीं हो और नई insurance पॉलिसी में आप एनसीबी ले रहे हो तो आपने एक फेक इंफॉर्मेशन दी है और इस बेस पे insurance कंपनी आपका claim रिजेक्ट कर सकती है। तो फ्रेंड्स, claim रिजेक्ट होने का ये जो नाइन्थ रीजन आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो, नॉट हैविंग पीयूसी, ये बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि अगर आपके पास पीयूसी नहीं भी है तो भी insurance कंपनी आपके claim को रिजेक्ट नहीं कर सकती है। तो फ्रेंड्स, ये मैंने नाइन्थ रीजन में इसलिए लिया था क्योंकि पीछे एक नोटिफिकेशन आई थी आईआरडीए की 20 अगस्त 2020 को, जिसमें कि पीयूसी को लेकर एक नोटिफिकेशन जारी की गई थी। तो उसमें कई मिसअंडरस्टैंडिंग्स हुई थी, जिसमें सोशल मीडिया पे या फिर कई यूट्यूब चैनल्स पे, हमारे चैनल्स पे भी ऐसे वीडियो बने थे जिसमें लिखा था कि अगर आपके पास पीयूसी नहीं है तो आपको insurance का claim नहीं मिलेगा। लेकिन फ्रेंड्स, इस बात को ध्यान में रखते हुए आईआरडीए ने 26 अगस्त 2020 को ही एक सर्कुलर फिर से जारी किया था, जिसमें यह क्लियरली मेंशन किया गया था और क्लैरिफाई किया गया था कि अगर आपके पास पीयूसी नहीं भी है तो भी आपका insurance का claim insurance कंपनी रिजेक्ट नहीं कर सकती है। तो फ्रेंड्स, नंबर नाइन में ये मैंने लिया है, लेकिन इसकी वजह से आपको चिंता की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास पीयूसी नहीं भी है तो भी insurance कंपनी इस बेस पे आपका insurance क्लेम रिजेक्ट नहीं करेगी। तो फ्रेंड्स, ये थे नाइन पॉइंट्स जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए। नॉर्मली insurance क्लेम लेने के लिए ये सब बातों का हमें ध्यान रखना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, इन सारी नौ बातों का आप ध्यान रखिए तो आपका insurance का claim कभी भी रिजेक्ट नहीं होगा।
तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो जिसमें हमने वो सब बातें डिस्कस की जिनकी वजह से नॉर्मली हमारा insurance क्लेम रिजेक्ट होता है। तो फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा आज का वीडियो आप मुझे comment section में जरूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें ताकि आप मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले अपने मोबाइल पे पा सकें।
तो फ्रेंड्स, और भी अगर आपकी कोई insurance से रिलेटेड क्वेरी है तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, जल्द मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, एक नए video के साथ। जय हिंद, जय भारत।